तो सम्मोसे बनाने के लिए सबसे पहले सम्मोसी की स्टफिंग चीएगी तो पहले हम स्टफिंग बना लेते हैं उसको ठंडा होने में थोड़ा भक्त लगता है तो सबसे पहले कड़ाई में जाएगा तील करीब 1 टीस Michigan ढाना है यहां पर तेल इस चीज के ध्यान रखें तेल को गरम होने देतं है तो जब तक तू क ανα हो आ आपको बता जिए यह मैंने मिडिया में साइज के चार आलू लिये हैं ठीक है इनको हम्हाँ वह लेते हैं ये लिजी आलू में मैश नहीं किया हलके से फोड़ लीए तो मूटे-मोटे फोड़ में तेल भी गरम हो गया है तेल में हम सबसे बहले डाल देंगे शॉंफ। दरदरी कुटी भी करीब 1 teaspoon सौंफ डाल देंगे, 3 हरीबरिश डाल देंगे बारी कुटी भी गैस बिलकुल लो फिलम पर रखेंगे, 10 चुटकी हल्दी डाल देंगे, 1 teaspoon हिंग पाउडर डाल देंगे, अब यहां पर दरदरा धनिया पाउडर भी ले सकते हैं, दरदरा लेकिन मैं यहां पर पाउडर ले रहा हूँ, क्योंकि मों में साबुसाबुत आता है, मुझे पसंद नहीं है, आपको अगर इस पारे में कुछ पता हो तो बता देंगे, तो 1 tablespoon यहां धनिया पाउडर टाल देंगे, इसको थोड़ा सा मिला लेंगे हम, अब जो मैं समोसे मना रहा ह सीदे डारेक्टली इसमें जाएंगे आलू, आलू को मिला लें इसमें, कैस लोग फ्लेंपे ही रखे, पहले हमने जो सौप डाली थी, वो डाल दी थी तेल में, तो उससे क्या वो तेल में थोड़ी सी फ्राय होई, थोड़ी सी हमार को 8-10 चुटकी कच्ची डालने पड़े यह मिला लेते हैं इसको, अब मैं जो बनाने वाला हूँ, रेडी वाले जो बनाते ना, जो मतलब अजमेर में जो समोसा बनता है, वो वाला यह बनाने वाला हूँ, क्योंकि इसमें लाल मिर्ची डालेंगे ना, तो आप समोसा कभी भी खोल के देखना, अजमेर के समोसे में कभी भी लाल मिर्ची कभी भी नहीं होगी यह चीज का ध्यान लगें आप यहां जाएगी most popular सामगरी 1 teaspoon लोंगया मिर्च भूट तीखी होती है यह और काफी लोग मिर्च को इसके बारे में comment करते हैं कि क्या होती है actually यह काफी तीखी लाल मिर्ची होती है और इसे पीली मिर्च भी कहते हैं कही जगे और यह जालातर आसानी से नहीं मिलती है अब यह देखें इस पर कलर नहीं होना इसका चेंज है और यह तीखी भी इतनी होती है साथ में वन टीश्पून जाएगा अमचूर पाउडर अब यह वन टीबल स्पून भी आप अमचूर पाउडर डाल सकते हैं मिला लेते हैं वन टीश्पून पोधीना दरदरा जाएगा मतलब सूखा हुआ जाएगा आप चाहे तो यहां पर फ्रेश आपको मिल जाए तो आप फ्रेश टालें वह ज्यादा बढ़िया रहेगा लेकिन में पाउडर फ्रेश नहीं है आज अवेलिबल तो मैं यह सूखा हुआ दरदरा अब इसमें हम क्या डालेंगे मतर, 50 gram मतर डालेंगे अगर आपके बास नहीं हो तो आप स्क्रीप कर सकते लेकिन एक मतर का बढ़िया फ्लेवर आता है अब जो शाही समोसा बनता है उसमें काजू डलते हैं उसमें अनार डलते हैं और भी दू तीन और सामगरे डलती है लेकिन हम शाही समोसा नहीं बना रहे हैं अगर आप कॉमेंट करेंगे तो मैं आपको इस बाद शाही समोसा भी बना के दिखाऊंगा बस लास्ट में जाएग विल्कुल आप इनका चूरा कर देंगे, धीक drills कर देंगे तो यह समोसे में मज़ा निहीं आता है मुझे ओनार, तो यहादा तो यह थोड़व्योग जाल ठीडर at dictionary, यहादा मोठे भी नहीं रहना चीन हाँ हलका से aote अब पिस्जेगे क्या है जब गैस कर देते बन अब इसका नमक वगर आप टीस्ट कर ले ठीक है अब यह देखिया अभी लाल मिट्चे डाल दे तो यह लाल लाल हो जाता ज्यादा हुदी डाल दे तो पीला पीला हो जाता यह ऐसा ही जो रहता है अजमेर के समोसे में जो और कड़ाई में जाएगा थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा सा तेल जींडिल ने यानि मैंने इसमें 1 teaspoon तेल डाला हैं तेल गरम होने के साथ जाएगी हरी मिल्च यहानि मिल्ची मैंने डाली है ति विल्कुल थोड़ी सी हल्दी जाएगी ज्यादा भी आप ले सकते लेकिन वो कलर फिर यलो यलो हो जाएगा तो यहां मैं आठ से तस्विछ हल्दी डाल रहा हूं यहां जाएगा एक आलू मैश की अवब कैस बिल्कुल लोफ लेक पर रखनी है हाफ टेबिल इस्पुन सौंच जाएगी दरदरी कुटी भी हाफ टेबिल इस्पुन जाएगा सूखा पुधीना आप इसकी जगे त्रेश पुधीना भी ले सकते मेरे पास आज अवेलिबल नहीं है साथ में जाएगा वन टेबिल इ मिक्स कर लेंगे अब यहां पर धनियाद फुड़ा सा दरदरा पुटावा भी डाल सकते हैं पर मुह में आता है मुझे तो पसंद नहीं है आपको पसंद हो तो आप डाल सकते हैं खटाई के लिए जाएगा करीब हाफ टेबिल स्पून हम्चूर पाउडर वन टी स्पून हिंग पाउडर आप तेल भी डाल सकते हैं लेकिन वह खुश्बू चली जाती यह तेल में डालने से आठ से दस पिंच काला नमक वन टी स्पून सी सॉल्ट मिला लेते एक बार अब इस जगे मैं लाल मिर्ची यूज नहीं कर रहा हूं मैं करने वाला हूं लौंगी मिर्ची यह से पीली मिर्ची भी कहते हैं और उसका टेस्ट और फ्लेवर बिल्कुल आलग होता है मतलब तीकी भी होती है और थोड़ी सी चैन नी करती है तो यह डालने के 1-3 स्पून जादा ना डाल दे वरना बहुत तीकी हो जाई है आपकी जो स्टफिंग है मिला लेते हैं और वैसे वी मत्र मीठी होती है तो थोड़ी जादा भी आप डाल सकते हैं मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा बारीक कटा वारदनिया इसक पूरी से अनार दाने जाएंगे करीब 20-25 ग्राव इनको मिला लेते हैं गयास कर देते हैं अब इसको कर देते हैं तो इस तरीके से थोड़ा सा मैश कर लें तो बिना मैश किये भी आप यह स्टफिंग भर सकते हैं तो यह एक बड़ी आफ लिवर आएगा विए विस्टफिंग को ज्यादा भी नहीं करना पूरी फोड़नी भी नहीं थोड़ी से फूटी भी रहनी चीए अब इस निकाल लेते हैं परत्र में ठंडी कर लेते हैं तो चलिए अब तक स्टफिंग आराम फर्मा रही है मतलब ठंडी हो रही है तब तक हम डो लगा लेते हैं समोसे का तो यहां हमने करीब 400 ग्राम मैदा ली है ठीक है थोड़ा बहुत बच जाए तो आप कुछ भी बना सकते हाफ टेबल स्पून दर्दरी मतलब इस तरीके से क्रश करकर अजवाइन अजवाइन नहीं हो तो मज़ा ही नहीं आएगा यह लीजिए अजवाइन हो गई कि साथ में जाए इसमें दू चमज तेल दो से तीन चमज मतलब और अब इसे मिला लेते हैं अब अच्छे से इसको पहले मिलाना है अब यह देखिए यहाँ पर मैंने इसे मिला लिया है लेकिन यह देखिए अगर यह मुठी में बंद केकर तूट रहा है नहीं यह देखिए तो इसका मतलब यहाँ पर मौइन कम है तो इसलिए आपको तेल और डाल अपनेगा तो करीब 3 चमश तेल और डाल देते हैं तोटल हो गया 6 चमश तेल अब मिला लेते हैं इसको मिलाने में जल्द बाजी ना करें इसे अच्छे से मिलाएंगे तो खस्ता बढ़िया आपके समोसे बनेगे इस चीज के अध्यान रगे यहां चल्दी नहीं करने हैं अच्छे से टाइम देना है अच्छे से देखो स्टाफ इसे मिलाने में आपको अच्छे से ताइमिंग डेनी है पांच यँए 6 मिनट देने तो गोर बड़िया रिजल्ट आएगा लेकिन 3-4 मिन इस चाह काफी है तरीके से तप अन्दाब 흔ं दबाने के जरूत नहीं और दबाएंगे तरवेbon तोटे नहीं इसके देखिए यह यह देखिएं और अकर आपको अच्छे से चेक करने और आप करें इस तरूड़ दें यह देखिए यानिकि बिल्कुर पर्फेक्ट यह डो लगाने के लिए समोषय खसता बनाने के लिए तयार है 400 ग्राम जो मेहदा है उसके अंदर सिर्फ आपका 80 ml के आसपास ही पानी लगने वाला है ज्यादा पानी नहीं लगेगा क्योंकि बीच का डो लगाना है हमें ना सक्त लगाना है सक्तो लगाना ही नहीं इस चीज का देहा लगे थोड़ा साम डालेंगे 10 मिक्स करेंगे इस तरीके से सब्सक्राइब है सक्तो होना ही ची सौब्द चले आएगा लेकिन सक नहीं चलिए फिर वह क्रिस्पी निए खसता नहीं होंगे वह क्रिस्पी और खसता में बहुत परग होता है इस बारे में आपको पता हो तो नीचे कॉम्टेबूकस में जल्दी से बताईए यह लीजिए अप थोड़ा सा और पानी रालतें बस के लिए अब यह देखिए यह ऐसे हो गया इ कि फिर थोड़ा सा पाणी डालेंगे पिर इसको यहां रख देंगे इस इी तरीके से यह यह देखिए कि इसको साइड में करेंगे यह हां पर लेंगे थोड़ा सा पानी और डालेंगे यह दिजिए यहां रख देंगे थोड़ा सा पानी और ज्यादा पानी ने दस बारा मतलब 10-12 ml आपको डालना है हर बार में यह देखिए अब यहां पर सारे हमारे यह डो बंद गए हैं थोड़ा वो सूका है लाश में बस थोड़ा सा पानी और यह लीजिए अब इसे इस चीज का द्यान रखें यह चिकन होना चीए चिकना नहीं होंगे तो फिर आपके समोसे में खस्तापन नहीं आएगा इस्को चिकना करना हैowy अच्छे से पूरा डो जो भी गीला डो होगा ना वो इसमें बंद जाएगा इस तरीके से देखिए यह बंद गया इसको यहां रख देते हैं अब लाइट और फाइनल बार इसमें पाने ओवर डाल देते हैं यह लीजिए अब इसे अच्छे से मतना हैं गूतना हैं चिकना करता हैं अब बिल्कुल भी पानी नहीं जाएगा अब यहाँ पर मैंने से हाथ में ले लिया है और प्लीट फॉरम पे थोड़ी सी मैदा डाल देंगे अब इसे अच्छे से मतना है अब चिपके आपके पर जैसे मतने जाएगे न यह इसका चिपचिपापन चला जाएगा फूरी से महनत करने पड़ेगी इसके साथ में इस तरीके से चेकना हो जाएगा बिल्कुल अब बस इसे दस मिनिट हमें रहस दिन है हाथ भी बना सकते हैं आपको रिक्कत नहीं है लेकिन परफेक्ट मनाने तो इसको ढखके दस मिनिट के लिए रख देते हैं तो यह लीजिए हाँ पर डो भी तयार है स्टफिंग भी तयार है समोसे की डो भी तयार है और यह मटर के समोसे की स्टफिंग भी तयार है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं पहले इसे निकाल लेते हैं और इस तरीके से कि इसको इस तरीके से फ्लाइट कर लेंगे अब इसके हम डो काट लेते हैं एक दो तीन चार यह इस तरीके से तो यह सारे हमने यह काट ली है इनको एक बर्तर में निकाल लेते हैं तो अब क्या करते हैं एक लोई ले लेते हैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से चलाएंगे और इस तरीके से रब करेंगे यह लीजे इस तरीके से कर लेना है और इसको बेलना कैसे इस चीज का द्यान रखना है इसको इस तरीके से बेलना है इस तरफ से यह लंबा होना चीए इस तरफ से कम लंबा होना चीज इस चीज का द्यान रखना है कि ऐसे बेलना है आपको एक चीज का ध्यान रखे यह और उसे एक बार उठा लें इस तरीके से और इस तरीके से फिर रखते हैं तो यह बराबर हो जाएगा बीच में से इसके दो पीस कर देने हैं आप यह दोपीस हो गए अब भरने का जो फोल्ड करने का होता है समूसे का वह काफी लोगों से आता नहीं है तो आपको बस इस किनारी के धान रखने है यह वाली जो किनारी ये किनारी इसके उप्पर जाएगी तो अच्छे से आप जैसे החसे के अच्छे से आप जैसे उपना स्मोसा आइब हो ओना है यह यह द्यूण है तक दो यहां आपैटाने लगा लेना है इसके कि अजude ऑ इस तरीक अजह वालो को यहां फ्रेक्वानी में आप तरीक़ी अरद दमाहे है यूंँ लेने आपको और इस साथ पर रख लें से कई यह देए यैस तरीके से राख लेना है उसके बाद उसमें डॉल देना है यह इन is stuffing कर यह यह पर वाला है गॉप्प ना दौ तरीके से फूल होता है इस चीज का देहर रखे जो उपर से फोल करते हैं तो दो तरीके से होता है एक तरीका तो मैं आपको दिखा दियता हूँ देखिए एक तरीका यह होता है कि पहले तो आपको इसको थोड़ा सा उपर लेना है थोड़ा सा पानी यहां किनारी के लगाना है एक तरीका तो देखे सिंपल यह होता है कि आप इसको इस तरीके से दबादे यह देखिए इस तरीके से दबादे इस तरीके से एक तरीका तो यह होता है एक तरीका मैं आपको और बताता हूँ यह देखिए अब इसको हम रख देते हैं बिल्कुल परफेक्ट देखिए समुस कि अब इसके बेंने नहीं बीच में выпуск myth कग ए है मैं और हमस्बडा tariq हो इसको फोल्ड़कंथ करने में इसे लगता पताने को कूण सल्सक्राइब को दिक एवत्छा क्वें तो कौn सी बढ़ता को चीज है वह ही झहीं ही बिलकुल सा तरीक यह जो किनारी है इस किनारी को इस पे C कि अरगे यह रखना है और इस तरीके से प्रेश ऐसे बिल्कुल तयार हो गया है समूश होगा है और फटेंगे भी नहीं एक फटता है उनका भी यह इस तरीके से इसको रखना है अब उनका रोज का काम होता है अब दो तरीके से इसे फूल करते हैं मैं बिल्कुल सिंपल तरीका बताने वाला हूं आपको बिल्कुल सिंपल वो क्या करते हैं यह वाला और यह वाला पार्ट लेते हैं और यह वाला चपका देते लेकिन बिल्कुल तरीका बताने वाला मार्केट जैसा ही आएगा अब इसमें जाएं घाल की स्टफिंग यह गई स्टफिंग इस तरीके से आंगोटें पी रख लेना है यह यूं रख लेना है इस्टफिंग तो घर के लिए बना रहें त थोड़ा सा इसको आपक लूब करना पड़ेगा है यूं है इस तरीके से इसको थोड़ा सा उपड़ करें इसको दिश्चकी मिल दे यह यह को कि उपर खीचते जाए यह रस राना है यह देखिए यह पर्फेक्ट मार्केट जैसा सस्मोसा तैयार है वो भी मंकर वाला और एक प्लेट ये तयार है तो करीब हमारे हैं चार पांच छे साथ आठ नो दस 11 12 13 14 15 16 करीब 16 समूसे बनकर तयार हुए अब बस क्या करना है तील को जादा गरम नहीं करना है इस चीज का देने के हलका गरम है इसे हात लगा के रख लें अगर ताप आ रहा है आपके हात में तो बस तील गरम है हाइव फ्लिम पे गरम करके gas को बिलकुल low-playing पे करदे फिर इस में उठाकर इस तरीके से sumon जरड़ा गरम तेल में न डाले हैं तो एक बार में मेरी कडाई में चार होने वाले हैं और आप चाहें बड़ी कडाई हो तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अब इंको थोड़ा साम डूबो देते हैं तेल में अब यहां आपको पेशेंस रखने है आपके समों से थोड़ी दिर में तैरने लगेंगे तो इसका मतलब बिल्कुल परफेक्ट डू है अब इससे थोड़ा थोड़ा हमें चलाते रहना है यह देखिए इस तरीके से इस तरीके से पलड़ देते हैं अब एक चुली कि आप अगर ज्यादा तेल गरम कर देंगे तो क्या होगा कि यह इसके अंदर जो बबल है ना ज्यारा इस पर बबल हो जाएंगे बिल्कुल हमें इसको लोग फ्लेम पर यहां पर पीशे अगर बिल्कुल वह वाला फ्लेमर अगर जल्दी की जीए आपको तो महरा जल्दी से पक जाती है स्टफिंग हमारी पकी भी है तो हाई फ्लेम पर आप कर सकते हैं बस आपको चलाते रहना पड़ेगा लेकिन लोग फ्लेम पर जो रिजल्ट आएंगे वह बिल्कुल मार्केट जैसे हलवाई वाले इसाब किता पलट दें अब जो समोसे बनाने वाले मार्केट वो उनके कड़ाई काभी बड़ी होती है वे देगे हलका हलका इनका कलर चेंज होने लगा है अब बस इन्हें बिल्कुल गोल्डन करना है अब जारा देनने लगी कि बस दूर मिनिट और लगेंगे दिटिए बिल्कुल पर नड़ते रहें मना इक तरफ से जल जाएंगे एक तरह से जादा हो जाएंगे एक तरफ से कम रह जाएंगे ती लिजे गर्वा गर्वा आप बिलकुल बजार जैसे हलवाई जैसे समोसे बन कर तयार है निकाल लेते हैं आपको थोड़ा और पेशनस रखने के लिए इनको और बढ़िया से गोल्डन ब्राउन करने के लिए आपको थोड़ा सा और रखना पड़ेगा पर मैं निकाल लेते बिलकुल मार्केट बजार जैसे अब यह जैसे ठंडे होंगे ना तो इनका कलर चेंज होगा इस चीज का ध्यान रखे आपको ऐसा लगेगा यह पके निये पर यह बढ़िया से पक गए है बिलकुल एक दम बजार जैसे यह हमारे यह देखिए बिलकुल एक दम खसता बिलकुल शेप भी बढ़िया है यह देखिए आप मस्त बनकर तयार है समोसे निकाल लेते हैं इनको ओ गिर गया एक तो यहां दूसरा पाया भी चाहा रहा हूं आप आप बस जैसे में आपको बता है वैसे आपको करना इनको पलटते रहना है थोड़ा सा तील गरम होगा तो क्या होगा यह दिखिए तील तो गरम तो इस पे जो बबल है ना मैदा वह ज्यादा आगए है तो दिकत नहीं बहुत बढ़िया होनी चीए बस अगर आप सारे हम समोसे फ्राय कर लेंगे तो यह दिखिए हमारा दूसरा पाया भी तैयार है इसको हमने बिल्कुल अच्छे से गोल्डन प्राउं कर लिया है यह दूसरा पाया भी निकाल लेते हैं यह बढ़िया से समोसे आहाहाहा फूल स्टफिंग भरिये मजा आजागा खाने में मार्केट वाला मत कैं मेरा ज्यादा होती है और स्टफिंग ना के बराबर होती है यह लीजए तीसरा पाया डाल देते इसमें अब देखिए हाँ पर तेल गरम था अब मैं दिखा देता हूं गरम गरम तेल में डालें तो क्या होगा यह देखिए इस तरहें के बबल है ना यह देखिए पास से इस तरहें के बबल आपके समोसे को हो जाएंगे लेकिन इसटफिंग इतनी बड़िया है के बबल भी होगे बीजु देखिए इसपर कितने जारे हो गये है यह देखिए मैं देखा ता आको को कि मैं शारी चीजे बता रहा हों को यह डिखे इस पर भी bubble हो गयें काफी सारी यह डेखी है तो गर्म तेल में डालें के तो अब बबल और आइंगी और सिद्भाइब बिना थंद ध globally में डालें तो सबतरू है इस तरी के आई रहा है जिए इस ऐक एक बम बबल भी ये लिजिए और अब इसमें जाएगी अश्मेर वाली अश्मेor वाली कडी ये गई इसमें अश्मेर वाली कड़ी गई ये लिजए साफ में कुछ लोग मीटी चटनी नहीं खाते तो ये गई हमारी तो हरी चटनी यह करती है फ्लेवर इन्हेंस और यह गई इसमें इमली की चटनी कुछ लोग गुड़की यूज़ करते हैं यह रही है तो इस तरीके से आप बना सकते हैं बहुत मजा आने वाला और सर्दी पढ़ रही है बारिश भी हो रही है तो फ्रेंटोस अगर तो क्या कहते हो दोस्तों मुह में पानी आया ना बिल्कुल बना के देखना ज्यादा डाइम नहीं लगता है समोसे की रेस्पी है मेरे चैनल पर बिल्कुल अज मेरे जैसे समोसे और कड़ी की भी तो तीन रेस्पी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन चेक करें सारी सामगरी भ